कि कि अध्याव ठखाओ भाशन नहीं सीधे आप लोग रिजर्ट बता दो नवादा पूरा नवादा सबी यहां हिस्वा के जितने यहां अभिवावक बुजूर्ग सबी लोगों को पैर चुके पड़ाम करते हैं और हिस्वा की नवादा की नौजवान जनता देखिए हम यहां पकाओ ठकाओ भाशन देने नहीं है समय कम है समय कम है पकाओ ठकाओ भाशन नहीं सीधे आप लोग रिजल्ट बता दो नboundar पूरा नवदा भी जीत लह है कि नहीं जीत लहा है सारा स्चीट निकाल के दीजेगा कि नहीं दीजेगा देखला नवरात्री है मादुर्गा की अराथना पुझा हम करके आ रहे हैं कलश की स्थापना हुई है और जब कलश की स्थापना होती है जो लोग पूजा करते हैं वो लोग जानते कि संकल्प लिया जाता है तो आप सब लोग हाथ उठा करके बताईए संकल्प लिजे दोनों हाथ दोनों हाथ जिताना है ना देखा हमड़ा के कुछ ना कहें के बाद पांदरा साथ से तो लोग जानत औरा कि नितीश कुमार मुख मतरी बारे है डाबल इंजन के सरकारबा अद दिल पे हाथ रखके बोला जब लोग जावेला थाण जावेला तब बिना चरावेला कोई काम हो ला कितना लेता है बिना घूस के कोई काम नहीं घूस खोड़ी है बड़ी है कि नहीं बड़ी है आप लोग बताओ पंदरा साल में नितीशी रोजगार दिये कारखाना लगाएं पलाएं रोकें गरीबी मिटाएं किसानों के लिए सुचाई का वेवस्ता कराएं तो आप बताओ जो जिसको रोजगार था उसको भी मोदी जी ने चीन लिया नितीशी ने चीन लिया जो सुगर मील पेपर मील जूट मील जो चालू था वो भी बंद हो गया अब तुलोग सब लोग जानतरा कि नितीश कुमार जी भासन देले बढ़ें घूम घूम के कहा तरे कि बियार में समुंदर नहीं ना है लैंड लोग स्टेट है जमीन से घिर लिए इसलिए कारखाना नहीं लग सकता नितीशी आप ठक चुके हो आपसे बिहार समलने वाला नहीं है कि क्या बात कर रहे हैं यूपीय की सरकार्टी बता लालुजी ने रेलवे का कारखाना दिया की नहीं दिया मढवडा में पर्सा में मदयपूरा में समुंदर था क्या चलो मान लेते हैं ना लोग स्टेट के हैं दिक्कत हो रही है कारखाने नहीं लग रहे हैं नौकणी नहीं दे सकते नितीजी तो हम तो इतना कहना चाहते हैं कि पंजाबी लाइनलोग स्टेट है राजस्थान भी लाइनलोग स्टेट है हर्याना भी लाइनलोग स्टेट है और बिहार से एक चोथा ही जितना छोटा छोटा राज है लेकिन बिहार का गरीब मजदूर किसान भी मजदूर बनने पर कोई उपाय नहीं मजदूरी जाता है क कि निए पंजाब जाता की नहीं हर यारा क्योंकि वहां कर खाने विहार में क्यों नहीं है जो व्यक्ति 15 साल में एह हिस्वा की जनता नवादा की जनता जो व्यक्ति 15 साल में रोजगार ना दे पाए कर खाने ना दे पाए सिक्षा को चोपट कर दे अस्पताल बदाल है बताने की जरूरत नहीं है सब जाण रहे हैं तो वो व्यक्ति जिसने 15 साल को एक काम नहीं दिया किया उसको 5 साल और दोगे तो कुछ नहीं करने वाला कुछ भूज़ तरह कि ना भूज़ तरह प्लूज़ तरह था जंड़ं और बताबा ही भूज़ तरह एक दब शीदा बात हम बोलकता के लिए हम नव्रॉत कहने आं करता के लाजी संकर भलेने वाली हम जूट ना पो लाइं हम जो कहा ता निवस साच होवे के जाता जो कहा ता निवस साच होवे के जाता तो लोग बतावा एक मोका हमरा के मिली कि ना मिली अरे दोनों हाथ उठाके बताओ एक मुख्य मिलेगा कि नहीं मिलेगा मुख्य मंतरी बलते ही पहला अगर मेरा कलम चलेगा सुनो नाजवानों सुनो पहला कैबिनेट मीटिंग में पहला मंतरी मंडल की बैटक में मेरा पहला कलम चलेगा तो एक साथ देश के तियास में पहली बार दस लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी अरे रोजगार चाहिए सरकारी नौकरी चाहिए बताओ हम जूट नहीं बोलेंगे हमको लंबा राज़नीती करना है अहाम ठेट भी आ रही है ठेट भी आ रही है जो कहा तो नहीं हो करा के पूरा करें अहाम अधिये ने भी सुद्वा गुजाता ना कुछ लोग तो प्रश्ण उठा रहे थे बड़ी खुशी होती प्रदान मंत्री जी आए आज बिहार मोदी जी देश के प्रदान मंत्री चलो आपका स्वागत है उमीद था कि आप बताते कि बिहार को विशेश राज का दर्जा मिलेगा कि नहीं मिलेगा आप बताते विशेश प्रकेश का च्या हुआ जो आपने बिहार की बूली लगा so पथा कियो नहीं है 15 साल बजयपी सरकार में है आप बताते था कि कितने लोगों को सरकारी नौकरी देने का काम किया होना चाहिए अभी बार आया बताओ 85 लाख अबाधी प्रभावित रही है ठारा जिला बार में डूब रहा है सेंट्रल का टीम भी नहीं आ करके देखा कि मेरा भाई लोग बार में डूब रहा है उन लोगों को कुछ किया जाए कोई देखने नहीं आया अनि 30 कुमार जी तो 144 दिन से CM House में अंदर रहे पहले भी करोना था अभी भी करोना लेकिन उस समय नहीं निकले बार अभी निकल रहे बहुत चाहिए कोर्शी चाहिए तो निकला तरे बहुत मांगा तरे बताओ निकलना चाहिए था कि निकलना चाहिए था इस 2000 किलो मीटर तक 1500 किलो मीटर तक एगो माई एगो कोड़ा में बबुआ के लेल बारी एगो में समान लेके चला तरी 1500 किलो मीटर और नितीर जी कहा तरे कि जो जहां है वहीरो बोलेतें की नहीं बोलेतें चालीस लाग से भी जादा मजदूर लोगा है सुप्रीम पॉट्टे बोला कि रोजगार दो रिती जी आप जाये तो एएरपोर्ट चले जाओ रेलवे स्टेशन चले जाओ सम मजदूर को वापस ले जारा आप परायन कर रहा है बियार का अर्बो खर्बो रुप्या जाते हैं तो हम ज scaling निए आप लोग होशйार हो हमसे कहते हैं कि पईसा कहां से आएगा कि बियार का बजट्ट 2005 13000 करोडर है कितना दो लाग 13000 करोडर में कितना खर्च कर पाते इन साट फिस दी 40mm हो गया Mars 2, ho sadly एime हर करोडर का असी आजार करोर पैसा तो है यह लोगों को हम रोजगार दें सरकारी नौकरी बाद में जब निवेश बढ़ेगा टुरिजम बढ़ेगा प्यार खाने लगेंगे तो क्रिशिक में उदाधिकरन जो होगा उसको देखते वे जो बाकी प्राइवेट सेक्टर में जो रोजगार लगेंगे वो अलग लेकिन दस लाग सरकारी नौकरी एक खटे किये जाएंगे एक खटे दिये जाएंगे इसलिए फॉरम भरते हो नौकरी के लिए पांचोर रुपया लगता है हजार रुपय लगता है चार-चार बार भर ले बारे सार अभी तक बहाली ना निकलल तो परिक्षा केंदर तक जाने का पैसा हम माफ कर देंगे भाढ़ा हम माफ कर देंगे जित्रे स्वैम साय समू है चाहे आशा दी आशा वरकर हो गई आगन बारी जी हो गई जी विका दीदी हो गई विकास बितRO हो गए इन सभी के मांदे को 4,000 करने का काम करेंगे और नियमित करने का काम करेंगे, नियोजिक, शिक्षक वाले लोग कितना नितीजम नहाँ आपको लार्थी से पिटवाने का काम किया, किसी से छुपा नहीं है, आप हम लोगों की सरकार benेगी, तो आपको समान, काम, समान, व्यतन देने का काम हम लोग करेंगे काई बजूर्ग वोगे उनसे पुछे बिर्दा पेंशन नहीं मिलता है तो समय पर नहीं मिलता है तो 400 रुपे मिलता है वो 400 रुपे को हम लोग एक ख़र करने जा रहे हैं बिर्दा पेंशन गो तो जारा कुछ नहीं कहना भाई लो मुद्दे की बात करें देगो हम नौजवान है नया सोच है नया बिहार बढ़ाना है तरक्की की बात होनी चाहिए मुद्दे की बात होनी चाहिए यूवा किसान बेरोजगार मुद्दूर सिच्छा स्वास इन पर बात होनी चाहिए आप लोग एक मौकर दीजे नया बिहार बनारा है हर जात के लोगों को हर धर्म के लोगों को हर वरक के लोगों को हम साथ लेकर के चलने का काम करेंगे किसी को पीछे नहीं छोड़ेंगे किसी को पीछे नहीं छोड़ेंगे तो जादा कुछ नहीं चाहे स्वन जाती के हो चाहे पिछड़े जाती के हो चाहे अती पिछड़े जाती के हो चाहे दलिज जाती के हो चाहे अदिवासी भाई हो चाहे सग्यक भाई हो सब लोगों को स कोछ लोग चाहेंगे जाट के नम पे लड़ाएंगे जात के नम पे लड़ाएंगे। लेकिन भी आर्क के लोग इस बार्ट बेड़ोजॅगारी नाफे पे लड़ाएंगे। किसान मठून के मुद्धे पे लहेंगे तो जायदा कुछ हम ना किए तो जो हात उठाजेथ के निस्चिन्द कर दादा हाथ उठा करके अर्जित कर दादा थके बना अब जात ऩरी सरकार बना में तर न वह आ लोगो कि हैंसी हाउ हुआ कि लरे के बाद अजी ते के बाद ए भाई लोग 9 नुवेंबर के लालु जी के एगो बेल में रियाई हो जाई एगो बेल हो गया एगो आखरी बचा है 9 नुवेंबर को लालु जी का रियाई होगा 9 नमबर तो मेरा जनम दिन भी है और 10 तारीको नितीजी का विदाई है अरे विदाई बानू दोरा हाथ उठा के बोलिए बोलो हिस्वा की जनता जिन्दाबाद नवादा की जनता जिन्दाबाद ये लड़ाई कोई नितीजी अपते जश्वी की नहीं है राहुल जी और मोदी जी की नहीं है ये लड़ाई तानाशा सरकार और जनता के बीच है और हम और राहुल जी जनता के साथ करे है बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन जैबिहाद